तो one of the most used loop है for loop. लूप्स इसलिए काम आते हैं कि कोई चीज़ को आपको बहुत सारी चीज़ों कलेक्शन पे एक साथ करना हो तो उसके लिए हम लूप्स यूज करते हैं। मोस्टली आप देखोगे एरेज के साथ हम लूप यूज कर रहे हैं। तो सपोज एक एरे है वन टू थ्री और इस एरे को आप for loop से इसमें प्रिंट करना चाहते हो, मे बी एक एक एलिमेंट को आप प्रिंट करना चाहते हो, तो इसके लिए for loop का क्या स्ट्रक्चर होगा? तो for loop का ये एक डिफॉल्ट स्ट्रक्चर है जो आप यहाँ पे देख रहे हो। एक एक करके हम देखते हैं क्या चीज़ें हैं। फॉर कीवर्ड आप सबसे पहले यूज करते हो, फिर एक पैरेंथेसिस है जिसके अंदर कुछ चीजें हैं। जैसे सबसे पहला पार्ट जिसके बाद में सेमीकॉलन है वो है इनिशियलाइजेशन पार्ट, तो इसके बाद है कंडीशन पार्ट और इसके बाद है आइटरेटर पार्ट। तो ये जो फर्स्ट पार्ट है इसको हम आइटरेटर इनिशियलाइजेशन कहते हैं, यानी आपका एरे में जो आइटरेटर होगा जिससे आप आगे बढ़ रहे होंगे, जैसे इंडेक्स से आप जीरो वन टू थ्री ऐसे आगे बढ़ रहे हैं एरे में, तो वो हम यहाँ इनिशियलाइज करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट ये जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है ये कंडीशन, इससे हम डिसाइड करते हैं कि ये लूप कब तक चलेगी और क्या कंडीशन है जिसके बाद ये ब्रेक हो जानी चाहिए। और लास्ट ये पार्ट है इंक्रीमेंट का पार्ट, या इसको स्टेप चेंज भी कहते हैं, यानी हर स्टेप में क्या चेंज होगा इंडेक्स में या आइटरेटर में। तो जैसे आप इसमें प्लस प्लस लिखा है, यानी हर लूप के बाद इंडेक्स की वैल्यू एक से बढ़ती जाएगी और उसके हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि लूप कितनी बार चलेगा। तो ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं। एक इस लूप में हम पूरी लूप की लाइफ साइकिल देखते हैं कि वो कैसे काम करता है। तो let's start with iteration one. एकदम आप पहली बार लूप में जा रहे हो तो सबसे पहले ये इंडेक्स जीरो वाली लाइन चलेगी, इसके बाद ये कभी भी नहीं चलेगी। तो आपका इंडेक्स जीरो हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट आपकी कंडीशन चेक होगी। इन कंडीशन में इंडेक्स की वैल्यू जीरो है, एरे की लेंथ आपको पता है यहाँ पे थ्री है, तो क्योंकि ये इससे लेस है यानी ये बात ट्रू है, तो क्योंकि ये चीज़ ट्रू है तो आप लूप में अब नीचे जा सकते हैं। तो ये पार्ट अभी इंक्रीमेंट वाला यहाँ नहीं चलेगा, ये क्योंकि एंड ऑफ द लूप के बाद चलता है। तो अब आप यहाँ नेक्स्ट लाइन में जाओगे जहाँ पे एरे का इंडेक्स जीरो है, तो एरे में जीरोथ एलिमेंट को ये ढूंढेगा जो कि आपको पता है वन है, तो एलिमेंट में इस वक्त वन आ जाएगा और कंसोल पे आपको वन प्रिंट होगा। तो अगेन एक और बार इस आइट्रेशन को देखते हैं, नेक्स्ट आइट्रेशन। तो आइट्रेशन टू में आप देखोगे कि अब इंडेक्स की वैल्यू बढ़ चुकी है, ठीक है, तो इंडेक्स प्लस प्लस होगा तो अब इसकी वैल्यू एक बार बढ़ जाएगी, तो अब इंडेक्स की वैल्यू वन हो जाएगी। तो अब वापस हम कंडीशन पे आते हैं, कंडीशन चेक होगी, इंडेक्स की वैल्यू वन है, वो एरे की लेंथ थ्री से अभी भी कम है तो ट्रू है। हम नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे जहाँ एरे की इंडेक्स वन है, तो एरे की वैल्यू एलिमेंट में पास हो जाएगी जो कि है टू, और इसी वजह से टू प्रिंट हो जाएगा आपके टर्मिनल पे या कंसोल पे, जहाँ पे भी आप उसको यूज़ कर रहे हो। नेक्स्ट आइट्रेशन जैसे ही होती है इंडेक्स वापस एक्ट करेगा, आइट्रेशन थ्री में, और वो प्लस प्लस होगा तो इंडेक्स की वैल्यू अब हो जाएगी टू। तो अब वापस से आपकी कंडीशन चेक होगी। इस कंडीशन में आप देखोगे यहाँ पे टू आता है, वो अभी भी इस लेंथ से कम है, तो ये आपको कंडीशन ट्रू हो जाएगी, आप अभी भी लूप में जा सकते हैं। तो एलिमेंट की वैल्यू, सेकंड एलिमेंट की वैल्यू वो चेक करेगा जो कि है थ्री, तो इस तरह से थ्री प्रिंट हो जाएगा। अब लास्ट में क्या होगा कि एक और बार वो ऊपर जाएगा, आइट्रेशन फोर स्टार्ट होने वाली है, इंडेक्स प्लस प्लस होगा तो इंडेक्स की वैल्यू हो जाएगी थ्री, तो इंडेक्स थ्री हो गया है। अब index three is not less than three, ये एक ऐसी कंडीशन हो जाएगी जहां ये फॉल्स रिटर्न करेगा, तो इसलिए आप अब लूप में आगे नहीं जा सकते और एक तरह से लूप ब्रेक हो गया, आप लूप से बाहर आ जाएंगे। तो आइट्रेशन फोर एक तरह से कहें हुआ ही नहीं, वो बस उससे पहले कंडीशन चेक हुई और वो खत्म हो गया। तो इस एग्जाम्पल में हम एक बेसिक for loop देखेंगे। तो बेसिक for loop के लिए ज़रूरी है कि हम एक कलेक्शन बनाएं। तो हम सिटीज़ से एक एरे बना रहे हैं और इसमें कुछ सिटीज़ पुट कर देते हैं, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, ये तीन स्ट्रिंग हमने पुट कर दिए। अब हम चाहते हैं कि ये तीनों को हम प्रिंट करें। तो सबसे पहले फॉर कीवर्ड लिखेंगे और इसके अंदर सबसे पहले आइटरेटर को इनिशियलाइज करेंगे। तो आइटरेटर ऐसी चीज है जो इंक्रीमेंट होती जाएगी। तो जैसे आई इक्वल टू जीरो, ऐसा हमने आइटरेटर फिर सेमी कॉलन पुट किया। नेक्स्ट चीज है कंडीशन, किस कंडीशन तक ये लूप चलता रहेगा। तो i less than cities dot length, जब तक आई सिटीज डॉट लेंथ से कम है ये चलता रहेगा। और लास्ट में है आइटरेशन का इंक्रीमेंट, यानी आई प्लस प्लस, तो यहाँ पे हम इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट कर सकते हैं। तो अब यानी किसी भी स्टेप पे क्या चेंज है, तो अब हम इसको प्रिंट करते हैं सिटीज आई। तो शुरू में आई जीरो था, फिर वो वन हो गया, फिर टू, इस तरह से तीनों चीजें प्रिंट हो गई हैं। और जैसे ही वो उससे ऊपर जाता है अपने आप लूप ब्रेक हो जाता है। तो सिटीज जो एरे है, मैं इसमें थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड वैल्यूज पुट करता हूँ, क्योंकि स्ट्रिंग तो काफ़ी ईजी हो गया, तो मैं इसमें कुछ ऑब्जेक्ट्स पुट करता हूँ। तो हम हर सिटी को एक ऑब्जेक्ट बना देंगे जिसमें ऑब्जेक्ट का एक नेम होगा, जैसे कि नेम दिल्ली, और ऐसे ही उसकी कुछ पॉपुलेशन होगी। तो हम कुछ भी रैंडम पॉपुलेशन वहां पे पुट कर देते हैं, जैसे मैं यहाँ एक नंबर पुट कर रहा हूँ। ऐसे ही दूसरी सिटी के लिए भी नेम प्रॉपर्टी। तो यहाँ ये ध्यान रखना है कि कंसिस्टेंट डेटा बनाना है, वरना लूप बनाने का मतलब नहीं है। तो यहाँ पे भी नेम आप सिटी का दोगे और फिर पॉप करके जो है जिसमें पॉपुलेशन आप प्रोवाइड करोगे। तो अब इस चीज को आप प्रिंट करते हो तो यहाँ देखो पूरा ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है जो हम नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि मे बी एक एक चीज का नेम प्रिंट हो या पॉपुलेशन प्रिंट हो। तो क्योंकि अभी आइट्रेशन में एक एक ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है तो आप डॉट नेम लगा सकते हो, उससे उसका नेम वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। इसी तरह से कंसोल में आप इसकी पॉपुलेशन को भी प्रिंट कर सकते हो, तो उसमें आपको सिटीज डॉट पॉप प्रिंट करना होगा। तो सिटीज डायरेक्टली ना लिखें क्योंकि वो एक फंक्शन है। तो सिटीज के अंदर आपको पहले इंडेक्स डिफाइन करना पड़ेगा कि कौन से इंडेक्स पे आपको पॉप देखना है। तो आई हम वापस पुट करेंगे और डॉट पॉप लिखेंगे तो आप देखोगे कि दोनों अभी यहाँ ये मिसिंग बता रहा है और इसके बाद में दोनों का पॉपुलेशन प्रिंट होके आ रहा है। तो इस तरह से आप लूप के अंदर दोनों चीज़ को एक्सेस कर सकते हो। लूप में ब्रेक और कंटिन्यू दो ऐसे और स्टेटमेंट होते हैं जो कि यूज किए जा सकते हैं। तो ब्रेक ये काम करता है कि वो लूप अकर करता है तो ब्रेक कर देता है, उसके बाद लूप नहीं चलता है। और कंटिन्यू का काम ये है कि कंटिन्यू लूप को नेक्स्ट आइटरेशन पे भेज देगा, यानी नेक्स्ट इंक्रीमेंट पे, और आप एक तरह से वो वाला स्टेप स्किप कर सकते हो। तो बस ये एक माइनर डिफरेंस है कंटिन्यू और ब्रेक में। तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।